नमस्कार, Bornlife Artificial Limbs Center में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं Shambhu Kumar Yadav, prosthetic orthotic consultant, आज आपके लिए एक महत्वपूर्ण जानकारियाँ लेकर के आया हूँ, जो कि जितने भी प्रोस्थेटिक लेग यूजर हैं उनका सबसे अहम क्वेश्चन होता है कि जो हमारा प्रोस्थेटिक लेग है उसको हम कितने टाइम तक यूज कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन पूछते हैं कि प्रोस्थेटिक लेग की हम किस तरह से मेंटेनेंस करें ताकि ये लंबे समय तक इसकी लाइफ हो सके। तीसरी क्वेश्चन ये पूछते हैं जो प्रोस्थेटिक लेग हैं उसका एवरेज वजन कितना होगा और इससे हम क्या-क्या कर सकते हैं जो कि हमारे डेली रूटीन को आसान बना सकता है। तो ये सब जो मुख्य आपके जो क्वेश्चंस हैं इसके लिए जो है एक एफएक्यू लेकर के आया हूँ, जिसमें आपके मन में जो भी दुविधाएं होती है और जो भी आपके मन में क्वेश्चन अराइज होता है उसको आज इस वीडियो के माध्यम से आप जान पाएंगे। देखिए, एक यह बिलोनी प्रोस्थेटिक लेग है। सामान्यतः इस प्रकार का हमारा प्रोस्थेटिक लेग दिखता है। देख पा रहे होंगे कि इसमें लॉकिंग सिस्टम डाला हुआ है, आप ये देख पा रहे होंगे लॉकिंग सिस्टम है। इसकी जो है ये फुट पार्ट है, ये जो है उसकी सीन पार्ट है और ये सॉकेट पार्ट है जिसके अंदर आप अपना पाँव डालते हैं। अब ये जो हमारा प्रोस्थेटिक लेग है इसमें आप ये देख पा रहे होंगे कि इसकी जो है वजन, एवरेज बिलोनी प्रोस्थेटिक का वजन जो 100 किलो के वेट के अंदर है उनका लगभग 1.5 से 2 किलो के आसपास का वेट एवरेज होता है। ये डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार का मटेरियल, क्योंकि 3 प्रकार के मटेरियल इसमें यूज किए जाते हैं कि स्टेनलेस स्टील होते हैं, दूसरा एल्यूमिनियम्स होते हैं, तीसरा टाइटेनियम होते हैं। तो टाइटेनियम सबसे हल्का होता है, स्टेनलेस स्टील जो होता है सबसे भारी होता है और उसके बाद एल्यूमिनियम्स होते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी की स्टंप लेंथ की डायमेंशंस के ऊपर, स्टंप लेंथ की मोटाई के ऊपर और साथ-साथ आपका शारीरिक वजन है उसके ऊपर डिपेंड करता है प्रोस्थेटिक का वेट। अब हम प्रोस्थेटिक के वेट के बाद अब हम चलते हैं कि इसको आप कितने देर तक, मतलब कितने टाइम तक एक प्रोस्थेटिक लेग यूजर्स इनिशियली 2 से 4 घंटे हम लोग स्टार्ट करते हैं, फिर धीरे-धीरे इसकी ड्यूरेशन जो है एक सप्ताह के बाद 5-6 घंटे 7 घंटे हम लोग करते हैं। उसके बाद इसकी ड्यूरेशन जो है पहनने की 8-10 घंटे करते हैं नेक्स्ट वीक से, मतलब सेकेंड वीक से। और उसके बाद थर्ड वीक में हम जो है इसको अगर सब कुछ नॉर्मल चल रहा है तो आप जो है 10 से 12 घंटे इसको थर्ड से फोर्थ वीक में यूज कर सकते हैं, अगर आपकी स्टम्प की कंडीशन नॉर्मल है और आप नॉर्मली सब कुछ आपका जो मेटाबॉलिक रेट है वो सब कुछ नॉर्मल चल रहा है तो आप इसको 8-10 घंटा यूज कर सकते हैं एज पर कंफर्ट। और बीच-बीच में उतार करके आपके स्किन को चेक कर सकते हैं कि किसी भी तरह की कोई दिक्कत परेशानियां तो नहीं हो रही है, क्योंकि ये जो आर्टिफिशियल लिम्स है about to be total time जो है एडजस्टमेंट थ्री मंथ लग जाते हैं एवरेज, जिसमें आपकी जो चाल है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है और धीरे धीरे जो है आप अडेप्ट कर लेते हैं। तो ये डिपेंड पर्सन टू पर्सन करता है, साथ साथ उनकी स्किन की सेंसिटिविटी के ऊपर करता है और साथ साथ टॉलरेंस लेवल पे करता है, और उनकी एज फैक्टर भी होती है कि अगर ओल्ड यूजर हैं तो जल्दी कर लेते हैं कॉकअप, अगर मान लीजिए न्यू यूजर हैं तो थोड़ा सा वक्त लगता है उनको, और उसमें भी पर्सन टू पर्सन वेरी करता है उसके स्टम्प के क्लिनिकल कंडीशन के हिसाब से। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो आती है कि हम इसको कैसे मेंटेन रखें जिससे कि इसकी लाइफ लंबी हो सके। अगर आपका prosthesis silicone lock liner system से बना हुआ है तो आप अपने लाइनर को डेली बेसिस पे आप क्लीन करते रहें, साथ साथ सॉकेट को भी पोंछते रहें। कभी कभी जो है लोग पूछते हैं कि क्या रात में भी इसको पहन करके हम सो सकते हैं। अगर कोई इमरजेंसी है तो आप इसको यूज कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इसको निकाल करके सोएं, जिससे कि स्किन की ब्रीदिंग और आपकी जो स्किन की कंडीशन है वो नॉर्मल हो सके और रिलैक्स हो सके। इसलिए आवश्यकता अनुसार ही आर्टिफिशियल लेग्स का यूज करें और आप इसको मेंटेन रखें जिससे कि जो लाइफ है प्रोस्थेटिक की वो लंबी से लंबी हो सके। हम उम्मीद करते हैं कि ये जो दिए गए इन्फॉर्मेशन है वो आपको अच्छी लगी होगी। आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर तथा हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निरंतर इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचता रहे। थैंक यू एंड धन्यवाद।